हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? वेलकम है आप सभी का Urvashi मेकओवर्स में। Hope you all are doing great. Well, आज की वीडियो का जैसा कि टाइटल बता रहा है, nail extensions under rupees two, वो भी मैं ज़्यादा बोल रही हूँ, उससे भी कम के हैं, वो पता चल जाएगा आपको क्यों। वेल, आजकल बहुत ज़्यादा क्रेज़ हो गया nail extension का, पार्टी हो कोई फंक्शन हो, बहुत nail extensions कराते हैं लोग। एंड ये कराने के लिए nails का हाल कुछ ऐसा हो जाता है बाद में, जो कि मेरे अभी तक रिकवर नहीं हुए हैं, क्योंकि nail extension कराने से नेचुरल नेल को बहुत ज़्यादा डैमेज होता है। और पार्टीज़ में आजकल बहुत ट्रेंड में है, लोग डेली बेस पर भी करा रहे हैं। I don't know, बहुत कॉस्टली होता है तो मैं तो रोज़ नहीं कर सकती। सो, मैंने ये affordable मेथड निकाला है nail extensions का, और बिल्कुल ये एक्सटेंशन जैसे लग रहे हैं और ये बिल्कुल नहीं हिल रहे हैं। और आराम से अगर आप इनकी केयर करो तो ये 15 टू 20 डेज़ कहीं नहीं जाएंगे, तो पार्टी का काम तो डेफिनेटली आपका हो ही जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, मैं वीडियो में पूरा मेथड बताने वाली हूँ कि कैसे मैंने nail extension अप्लाई किए हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। ये meesho की मेहरबानी है कि मेरे इतने सस्ते nail extension हुए हैं। हंड्रेड रुपीज़ में ये आपको हंड्रेड nails मिल रहे हैं और इसमें डेफिनेटली आपका साइज़ होगा, बिकॉज इसमें हर साइज़ में nails अवेलेबल हैं, प्लस इतना इनफ नहीं है। इसके साथ इन्होंने दो ग्लू भी दी है जो कि बेहतरीन है, मतलब कमाल की है यार। एक ड्रॉप से मेरा काम हो गया हर नेल पर और बिल्कुल ऐसे चिपक गए कि हटाए ना हटे। उसके अलावा इतने में meesho को शांति नहीं पड़ी, उन्होंने मुझे ये फाइलर भी दिया है ब्यूटीफुल पिंक कलर का। सो फाइलर से आप अपनी शेप के अकॉर्डिंग जैसे नेल चाहते हैं, आलमंड, ओवल, जो भी शेप चाहते हैं उसे शेप कर सकते हैं। सब मैं वीडियो में बताने वाली हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं।
सो, ये सारा वो सामान है जो मुझे रिसीव हुआ meesho से। ये दो ग्लू और ये फाइलर जो कि बहुत ही सुंदर है, और ये रहे हमारे फाइनल nails.
सो, अब इन nails में से मैं अपनी साइज़ के अकॉर्डिंग हर नेल के लिए nail extension सेलेक्ट करने वाली हूँ। वेल, सबसे पहले मैं थंब के लिए ट्राई करूँगी और ये मुझे थोड़ा ओवर साइज लग रहा है थंब के हिसाब से, दूसरा ट्राई करके देखते हैं। और आई गेस साइज़ के हिसाब से ये वाला परफेक्टली फिट आ रहा है। ये ऐसे पता चलेगा कि बिल्कुल थंब और एक्सटेंशन के बीच में कोई गैप आपको फील ही नहीं होगा, बहुत ही परफेक्टली फिट होगा एक्सटेंशन नेल के साथ। तो इस तरह से आप अपना सिलेक्शन करेंगे सारे nails के अकॉर्डिंग। देन मैं ग्लू यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर इस ग्लू का एक ड्रॉप इनफ है, ये इतनी स्ट्रॉन्ग एडहेसिव है कि एक ड्रॉप से आपका काम हो जाएगा। एंड मैं ग्लू को इवनली स्प्रेड आउट कर दूंगी पूरे एक्सटेंशन पर, एंड देन इसको थंब पर अच्छे से वन टाइम प्रेसिंग के साथ प्लेस कर दूंगी। विद इन 15 टू 20 सेकेंड्स ही ये बहुत ही स्ट्रॉन्गली फिक्स हो जाएगा। तो ये एडहेसिव मेरे को बहुत अच्छा लगा, ये नेल से बहुत अच्छे से स्टक हो चुका है।
नेक्स्ट अब मैं फाइलिंग करने वाली हूँ यूजिंग दिस फाइलर और आपको जो भी प्रेफर्ड आपकी शेप है nails की, आपको ओवल चाहिए, आलमंड चाहिए, आप उसके अकॉर्डिंग nails को फाइल करेंगे। अच्छी बात यह है कि फाइलिंग के टाइम पर ये ज़रा से भी नहीं हिले थे nails मेरे और मेरे को इनको ज़्यादा शेप नहीं देना है, बस राउंड ऑफ करना था एजेस पे, तो मैं बस राउंडिंग ऑफ करने वाली हूँ। और इसके बाद मैं बाकी सारे nails पर इसी तरह ग्लू से स्टिक कर कर और फाइल कर कर रेडी कर लूँगी अपने सारे nails. जब आप nails को प्लेस कर रहे हों तो ध्यान रखें कि ग्लू की मिनिमम ड्रॉप यूज़ करें ताकि वो स्टिक और जगहों पर ना हो स्किन पर। दूसरी बात जो ध्यान रखने वाली है कि कौन सी साइड कौन सी तरफ रहेगी नेल की, तो जो रफ़ साइड होती है वो कटिंग के लिए प्रोवाइड की जाती है, शेपिंग के लिए, तो वो आगे की तरफ रहेगी और क्यूटिकल्स की तरफ राउंड शेप रहेगी जो nails की राउंड साइड है। इसी के साथ मेरे सारे एक्सटेंशंस कंप्लीट होते हैं और लगने के बाद ये कुछ ऐसे लुक दे रहे थे। अब मैं इनको फाइल कर कर रेडी कर लूँगी। बहुत ही स्लाइट शेपिंग देने वाली हूँ सिर्फ फाइलर से। अब बारी है ब्यूटीफुल सी नेल आर्ट की। सो, मैंने अपने आउटफिट से मैचिंग नेल पेंट चूज़ की है। आप अपने अकॉर्डिंग अपनी नेल आर्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, नेल पेंट चूज़ कर सकते हैं। थ्री nails पर मैं मैट रखने वाली हूँ ब्राउन एंड ग्लिटर्स मेरे फेवरेट हैं, सो ऑब्वियसली मैं ग्लिटर का काम करूँगी। तो मैंने दो nails पर ग्लिटर रखा है, बाकी तीन पर मैट रखा है। अब थोड़े वेरिएशन के लिए मैं यहाँ पे आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ ग्लिटर वाला। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये वाला पैलेट था जिसमें बहुत सारे कलर्स थे, तो मैंने ब्राउन उठाया बिकॉज मैं ब्राउन फैमिली में ही नेल आर्ट करने वाली हूँ।
सो, ताकि मेरे
ये जो मैट ब्राउन nails हैं ये ज़्यादा मैट लुक ना दें और ग्लिटर्स मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं जो भी मेरे मैट ब्राउन nails हैं उन सब पर ये ग्लिटर का वर्क करने वाली हूँ। ये आई शेडो आप वो वाला यूज़ करेंगे जिसमें प्रेस्ड ग्लिटर में ग्लू ऑलरेडी अवेलेबल आता है ताकि ये नेल पर होल्ड कर सकें। इसके अलावा अभी मैं एक टॉप कोट भी अप्लाई करूँगी ताकि ये अपनी प्लेस पर स्टे रहें। एक नेल पर मैंने ऊपर ग्लिटर लगाया था तो इस वाले में मैं थोड़ा सा नीचे लगाऊंगी, शिमरी इफेक्ट दूंगी। एंड लिटिल फिंगर मैं ऐसे ही छोड़ने वाली हूँ मैट में बिकॉज ज़्यादा ही ग्लिटर हो गया है। ओके, अब एक को मैट रहने देते हैं। सो ये ऐसी लुक दे रहा है कुछ। इसके बाद अब मैं इन कलर का टॉप कोट लगाने वाली हूँ ताकि ये जो मेरे ग्लिटर हैं ये nails पर से ना हटें। अब मैं जल्दी जल्दी बाकी सारे nails पर भी टॉप कोट अप्लाई कर लूँगी। अगर आपके पास टॉप कोट नहीं है तो कोई बात नहीं, आप प्लेन जो भी आपके पास नेल पेंट कलेक्शन है ग्लिटर में और प्लेन वो भी अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ। इसी के साथ मेरे nail extension कंप्लीट होते हैं।
तो मेरे nails तो रेडी हैं टू फ्लॉन्ट। तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे तो ये, और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये nail extension. ट्राई ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, bell icon हिट करना बिल्कुल मत भूलना। Till then bye.